अगर आपके घर में एक वाइफाई कनेक्शन है और आप फाइंड करना चाहते हैं कि आपका जो वाइफाई है उससे आपके अलावा और कौन-कौन से मोबाइल या कौन-कौन से लैपटॉप या कौन-कौन से यूजर्स और डिवाइस कनेक्टेट है आपको यह फाइंड करने का एक छोट ऐसा प्रोसेस बताऊंगा वैसे यह जो प्रोसेस है आप इसली अपने राउटर के वेबसाइट पर लॉगिन करके भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं बट उसके लिए थोड़ा सा लॉंग प्रोसेजर हो जाता है तो अगर आप अपने लापटॉप में यहाँ पर फाइंड करना चाहते है अपने पीसी है लापटॉप में कौन-कौन से यूजर्स और डिवाइसस आपके वाइफाई से गनिक्टेट है तो यहाँ पर एक थोड़ा सा सिंपल सा सरल सा मैथड है जिसका यूज करके आप यहाँ पर शॉटकट में फाइंड आउट कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले सर्च ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर आपको अपना जो कमांड प्राम्ट है वो आपको ओपन करना है तो इसके लिए आपको राइट साड में रन एज एड्मिनिस्ट्रेटर पर आपको क्लिक करना होगा तो इसके बाद यहाँ पे आपका command open हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे आपको simple सा सिफ दो command है जो आपको copy paste करना है जो कि मैंने यहाँ पे already notepad में type करके रखा है दो command और यह दोनों command का use करके आप easily connected users and devices के जो devices से वो आप easily find out कर सकते हैं तो यहाँ पे दो command है तो यहाँ पे आपको सी first command जो है उसका use करना है अगर आप connected devices को find out करना चाहते हैं लेकिन इसके अलावा यहाँ पे second command है उसका भी use है काफी जादा use है तो पहले में first command यहाँ पे find out करता है लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है जब भी आप ऐसा process करो तो उस वक्त आपका जो laptop है वो आपके wifi से connected होना चाहिए तो यह work out करेगा तो जैसे आप यहाँ पे पहला command copy paste करेंगे आपको यहाँ पे down set में वो सारे devices और सारे users आपको यह list है वो आपको down set मिल जाएंगे जो currently आपके wifi से connected है that's it just like this लेकिन अगर आप in case अगर आप कभी ऐसे scenario आगया कि आप अपने wifi का password पूरी तरीके से भूल चुके है और आपको नहीं पता कि आपके wifi का password क्या है तो ऐसे cases में आप यहाँ पे second command का use कर सकते हैं simply आप इसको copy करना है और अपने command prompt में paste करना है तो जैसे आप second command का use करेंगे आपको down set में password का option मिल जाएगा दिन इसके बाद आप यहाँ पे अपने my computer में जाके अपने c drive में जाएंगे तो आपको यहाँ पे c drive में down set में चार folders दिखेंगे चार files दिखेंगे जिसमें से first folder पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर फिर एक अलग सा जो website है वह आपको दिख जाएगा जिसमें आपको अपने wifi का password easily पता चल जाएगा वैसे इसका use करके आप किसी के भी wifi का password आप easily find out भी कर सकते हैं तो यहाँ प आप password तो यह एकदम simple सा method है जिसका use करके आप password को easily find out कर सकते हैं लेकिन in case अगर आप अगर आप shortcut में find out करना चाहते हैं तो तो that's all about लेकिन इस method का use करके भी आप यहाँ पर easily connected users and devices को currently find out कर सकते हैं I hope this will help you out in 2020 and in the future as well thanks for watching कि हैन 8 कि हैं नहाँ आप सकते हैं कि हैं ब आप समया कि ल literally कि मैं।क है math lesson